नमस्कार क्यापचल टीवी देख रहे हैं आप मैं हुआ आपके साथ पूझा ब्रेकिंग नाव में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अर्विन केज्रिवाल को सुप्रिम कोट से बहुत बड़ा जटका लगा है अर्विन केज्रिवाल हाई कोट के फैसले के कलाब सुप्रि श्रीजा को मेल कीजिए उसके बाद उस पर विचार किया जाएगा मतलब आज कोई राहत अर्विन केज्रिवाल को सुप्रिम कोट की तरफ से नहीं मिली है कल हाई कोट ने केजरिवाल की गिरफतारी को सही बताया था और हाई कोट का ये कहना था कि केजरिवाल की गिरफतारी व्याद तरीके से ही हुई है कानूनी प्रक्रिया के तहत ही हुई है तो ऐसे में आज सुप्रिम कोट से भी बहुत बड़ा जटका लग गया है क्या कुछ हुआ सुप्रिम कोट में आपको बताएंगे साथी अर्वंद के जिरिवाल को राउज अविन्यू कोट से भी बड़ा जटका लगा है उसकी भी डिटेल्स देंगे मेरे साज़ोड़े हैं क्या पतल टीवी के एक्सक्यूटिब एडिटर राजीब जी स क्या कुछ हुआ आज सुप्रिम कोट में देखिए सबसे पहले तो बात यह है कि अविशेक मनु सिंग्वी जैसे वकील यह समझते हैं कि सुप्रिम कोट में सीजी आई के पास जाएं और वहां पर जाते ही हम जो याचिका लेकर जाएं उस पर ये लोग खाना पीना हाई कोट में चाहते हैं कि जैसा हम बोलें जज वैसा ही करें लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि हाई कोट के बाद सुप्रिम कोट में इतनी जल्दी बाजी में जाने के पीछे की आम आदमी पार्टी और अर्विंद केद्रिवाल की एक दूसरी वज़ा है इस पर बाद में चर्चा करेंगे लेकिन ये आनन भानन में सुबह सुप्रिम कोट चले गए कि हमें ततकाल सुनवाई की जरुवत है क्यों ततकाल सुनवाई की जरुवत है सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि आपको एक दिन के अंदर हाई कोट के फैसले के बाद ततकाल सुनवाई की जरु कर रहे हो आप बेल पिटिसन नहीं दे रहे हो बेल पिटिसन देते तो फस जाते इसके लिए आप आगे की रननीती तयार कर रहे हो कि जमानत की याचिका बाद में दी जाएगी कुछ समय और गुजार लेने दो लेकिन इससे पहले आप लीगलीटी पर सवाल उठा रहे हो कि उनके गिरफतारी लीगल है या इलीगल है अब हाई कोट ने इलीगल और लीगल के चकर में कुछ ऐसी बाते कर दी है जिसके बाद आम आदमी पार्टी में बेचैनी बढ़ गई अर्विंद केजरिवाल को पूरी तरह से कॉंस्पिरेटर साबित कर दिया और उनके एक एक उटाए उन सारे सवालों का एक एक करके जवाब दिया लोगों को लग रहा था कि हाई कोट में जब इस मामले की लिगलिटी पर सुनवाई हुई उसके बाद जजज साहब को ऐसा क्या लगा कि दो दिन तक फैसले को सुराचित रखा जब फैसला आया तो समझ में आया कि इ इतने सवाल उठाए थे वो सवाल पॉलिटिकल मोटिवेटेड भी था और वो सवाल ऐसा था जिसके उपर जवाब देने के लिए एडिके एक-एक सुबوत को सामने रखना जजज साहब के लिए जरूरी था इसलिए इनके सारे सवालों का जवाद दिया कि आप पॉलिटिक की है गलतिया की है चाहे approver का मामला हो या फिर दूसरे इस्तर पर approver को गलत साबित करने का मामला हो या फिर हवाला racket के जरिये गिया है पैसे को recovery ना होने का मामला हो सारे एक-एक point में जवाब दिया गया जिसे आम आदमी party भी फस्ती नजर आ रही है company act और representation और people act ये दोनों को समान तरीके से बता कर उन्होंने अब आम आदमी party के उपर तलवार लटका दी जिसके कारण इन लोगों को लगा कि supreme court में कोई रहत मिलेगी क्योंकि कल से आम आदमी party के निता मैदान में उत्रे थे तो एक उधारन दे रहे थे और वो उधारन था कि संजे सिन के मामले में supreme court ने इसी मामले में सराब घोटाले में high court का फैसला पलटते हुए राहत दी है जमानत दी है तो केजरिवाल को क्यों नहीं सबसे पहली बात तो यही है कि आप जमानत के लिए supreme court नहीं जा रहे है आप वैधता की बात कर रहे है कि गिरफतारी वैध है या अवैध है दूसरी बात यह है कि संजे सिनके मामले में भी supreme court ने साफ तोर पर कहा था कि यह person to person case to case vary करता है इसको यह लेकर मत चलो कि सराब घोटाले में अब किसी को भी जमानत मिल जाएगी विजय नायर आजाएगा केजरिवाल आजाएगा सिसोधिया आजाएगा यह लोग यह उदाहरन नहीं देता कि कुछ समय पहले ही मनीज सिसोधिया भी supreme court में curative petition लेकर गया जो लास्ट petition होता है और review petition reject होने के बाद curative petition भी reject हो गया ततकाल इस बात का आम आदमी पार्टी का कोई नेता जिक्र नहीं करता लेकिन संजसिन की जमानत का बारवार जिक्र कर रहा है तो जैसे ही अभी शेक मनु सिंग भी supreme court में याचिका दायर किये CGI से कहा कि मिलोड हमें अभी ततकाल सुनवाई होने चाहिए अगर ततकाल सुनवाई नहीं हुई तो जिस तरीके से politics चल रही है आम आदमी पार्टी तो पिछर जाएगी अरविंद केजरिवाल हमारे star नेता है और आम आदमी पार्टी के लिए परचार के लिए अपने मुसीबते तो बताए कि कैसे केजरिवाल फस चुके लेकिन ये जो आम आदमी पार्टी की अभी शेक मनु सिंग्वी की हर बढ़ाहट है कि जल से जल सुनवाई हो ततकाल सु उसके पीछे की वज़ज है वो है हाई कोट की टिपनिया हाई कोट ने जिस तरीके से बताया कि आम आदमी पार्टी इसमें अब आरोपी बनाया जा सकता है जिस सेक्शन के तहत एक राज्यतिक पार्टी का गठन होता है उसको भी लोगों का समूह कहा जाता है लोग मिलकर बनाते हैं और लोग ही चुड़े होते हैं उसी तरीके से जो कमपनी एक्ट के तहट कोई कमपनी बनाया जाती है वो भी लोगों का समूह होता है तो अगर किसी कमपनी के खिलाप ED कारवाई करती है तो क्या करती है अगर कमपनी किसी फ्रॉड में फसा हुआ है तो वो ED क्या उसके डारेक्टर्स को नहीं पकड़ती है उसी तरीके से आम आदमी पार्टी चुकि गोवा में चुनाब परचार के दौरान इन लोगों ने 45 कड़ों रूपे खर्च किये और वहां पर आम आदमी पार्टी का एक कंडिडेट जो है वो गवा है अब गोवा में चुनाब पर आम आदमी पार्टी ने मनी लॉंडरिंग के पैसे हवाला के जरिये पैसे जो खर्च किये उस पैसे के आधार पर गोवा चुनाब में आम आदमी पार्टी के सारे कंडिडेट जो अभी विधायक भी बने है उसके कंडिडेचर को रद कर दिया जाएगा आम आदमी पार्ट ये पार्टी की मानेता रद हो जाएगी अब हड़ बड़ा हट इस बात को लेकर है कि केजरिवाल तो जेल के अंदर है ही सिसाधिया जेल के अंदर है ही ये निकलेगा नहीं लेकिन एक के बाद अगर एक आम आदमी पार्टी के खिलाप ED के सुबूत जो है उसके आधार पर ए है उसके उपर अभिशेक मनु सिंग भी वहाँ बात करने वाले थे कि जब अभी तक सुनवाई चल रही है और हमने ये जो हाई कोट में याचिका दायर की थी वो ED के समन और गिरफतारी के खिलाप की थी लेकिन इसमें जजज साहब ने तो आम आदमी पार्टी पर ही सवाल उठा दिया अब उस टिपनी के खिलाप सुप्रिम कोट कुछ बात कहे कि इसमें आम आदमी पार्टी को आरोपी अभी नहीं बनाया जा सकता है यह बड़ा हट इस बात को लेकर है इसलिए केजरी वाल के बारे में इन लोगों को पता है कि सुप्रिम कोट भी गिरफतारी को अवैद नहीं ठेहराएगी यह पहला मामला नहीं है हाइ कोट में जो फैसला हुआ उसमें भी उन्होंने बनसल बनाम यूनियन आप इंडिया on others eight others के मामले का सुप्रिम कोट का जिकर हाइ कोट के जज ने किया कि उस मामले में सुप्रिम कोट ने यही बाते कही थी, कि किसी गिरफतारी को अवैद तब तक नहीं कहा जा सकता जब तक कि उसके लिए जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है उसके पास कोई आधार ही न हो यहां तो कई आधार है कॉंस्पिरेसी का आधार है यहां आपने दो दो भूमिकाय निभाई आम आदमी पार्टी के निशनल कंवेनर होने के कारण भूमिका निभाई आप चीफ मिनिस्टर होने के कारण इकसाइज पॉलिसी को बनाने में भूमिका निभाई तो आपकी भूमिकाय डूल तरीके से है इसलिए केद्रिवाल तो फसा है आम आदमी पार्टी को बचाने के लिए सुप्रीम कोट के संरक्षन की जरुवत है और इसलिए जब इन्होंने याचिका दायर की तो चीफ जस्टिस ने यही कहा कि पहले याचिका को पढ़ तो ले मेल करोगे जो तरीके हैं कि पहले आप मेल करते हो फिर रोस्टर में सामिल होता है फिर सीजे आई ये जो कोलेजियम में बैठे पांच जज हैं इन में से किसी और को एक रोस्टर बनाते हैं कि किन किन जजों की बेंच बनाई जाए उसके बाद सुनवाई होगी इसलिए ततकाल अभी आप साढ़े आठ बजे आठ का में सवाल क्या-क्या उठाए गए हैं वो सवाल देखेंगे अगर एक्सेप्ट करने के लाइक होगा सुनवाई करेंगे रिजेक्ट करने के लाइक होगा तो रिजेक्ट करेंगे क्योंकि अभी तो सिर्फ सुप्रिम कोट में ये मेंशन किया गया है यानि आपने याचिक अब इशेक मनु सिंगवी को डाट कर भगाया है कहा ये वी वी आई पी ट्रिट्मेंट वाली बाते आप लोग जो बार बार करते हैं ये नहीं होने वाला है तो केजरिवाल के लिए आफ़त की तरह है क्योंकि जिस तरीके से अरविंद केजरिवाल ने एक नया प्लान बनाया था कि बाहर के अपडेट लेने के लिए हमें जरूरत है हर रोज कोई न कोई ऐसा हो जो की आकर बताए हमें कि क्या-क्या गतिविदियां हो रही है आम आदमी पाटी को कोई निर्देश जारी करना है वो कैसे निर्देश जारी करेंगे सरकार के फैसले लेने है इसके लिए डेली कुछ लोग चाहिए और उसमें वकील ही ऐसा व्यक्ति है जिसके साथ आधा घंटा का ठ्रमे दिया गया था लेकिन सब्ताह में दो दिन अब इनके वकील का मानना था कि दो दिन यानी एक घंटा सब्ता में हम रहते हैं अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ 30 से 35 मुकदमे हैं उन सब पर डिसकसन नहीं किया जा सकता लेकिन तिहार में तो आप शराब घोटाले के लिए हो अभी शराब घोटाले का केस चल रहा है करें रोज हम अपने निर्देश जारी करें रोज वकील के माध्यम से बाहर की गत्विदिया जाने और सबसे बड़ी बात जो थी वह इडी ने कहा था कि अगर रोज वकील से मुलाकाद करना है तो इन से जो इंटरोगेशन के दौरान पूश्ताच के दौरान जिन लोगों का नाम लिया जिस एविडेंस का नाम लिया हर रोज तो ये कही ने कहीं एक नई कॉंस्प्रेसी को जनम देंगे कि कुछ सुबूतों को मिटाने हटाने खत्म करने के लिए ये जेल के अंदर से जिस तरीके से बड़े बड़े माफिया चाहे मुकतार अंसारी हो अतीक गमद हो इन लोगों ने क्या किया जेल के अंदर से ही तो सामराज्य चलाया और उसी तरीके से जेल के अंदर से ये सामराज्य चलाना और फिर एविडेंस को खत्म करने की एक नई कॉंस्प्रेसी कर रहे हैं इसलिए रावज वेन्यू कोट ने ये जो जटका दिया है अब अरविंद केद्रिवाल अकेले में बैट कर ये सोचता रहेगा कि आज दिन भर में आम आदमी पार्टी में क्या हुआ क्योंकि जिस तरीके से संजय से इन भगवंत मान मिलने के लिए जाने वाले थे वो भी नहीं जा रहे हैं मुलाकात नहीं हो रही अब यहां हाई को सुप्रिम कोर्ट के से लगतार जटके लग रहे हैं आम आदमी पार्टी की बैठके चल रही है तो केद्रिवाल तरपता रहेगा इसी तरह से और इसी तरीके से उसका सुगर लो अप होता रहेगा वजन कमता रहेगा और वहां से निकलने के समय ये केद्रिवाल वो नहीं ह यह वो होगा जैसा कि सतिंद्र जैन बाहर निकला लोगों ने पहचानने से इंकार कर दिया तो बड़ी अपडेट गई है कि केज्रिवाल को चारों तरफ से जटके लगे रहे हैं चाहे वो हाई कोट हो सुप्रिम कोट हो या दली का राउज विन्यू कोट ही क्यों ना हो चार खिलाफ आम आदमी पार्टी ने सुप्रिम कोट का रुक किया था सुप्रिम कोट से ततकाल सुनवाई की मांग अर्विन के जिवाल ने की थी लेकिन सुप्रिम कोट ने ततकाल सुनवाई से साफ साफ इंकार कर दिया है तो एक बहुत बड़ा जटका अर्विन के जिवाल क नहीं केंवसन भोला के साथ मैं पूजा क्यापिटल टीवी